मैमरी में एक तो क्वान्टीटी की लिमिट है कि आप कैतला डेटा स्टोर कर सकते हैं उसकी लिमिट सब की होती है अलग-अलग होती है और वह द्री की लिमिट आप जितने बढ़ाएंगे तने बढ़ती vakit जाएगी है जो फ्रेश है वो याद है आधे घंटे कुछ चीजर बूल जाएंगे दो घंटे बथ कुछ और भूल जाएंगे चे घंटे दो दिन बाद सब भूल जाएंगे इह त्यू हमारी मेमरिफशन पे काम पर लीक्स छो हमें लगते हैं कि बहुत इंपोर्टेंट है हमारे लिएจะ हमें लगता है कि बहुत इंपोर्टेंट नहीं है वह कि देख लिए और मैं मनोविक ज्ञान के भाव से भी जीवन में कुछ बुरे ख्षण आते हैं उनको नहीं भूल पाएंगे तो फिर जीएंगे कैसे तो पहली बात तो भूलने एक समस्य नहीं भूलने एक बर्दान भी है समस्य के साथ साथ बर्दान भी है अब ही आपके लि को भूल गए उसे कैसे मैनेज करें तो उससा तरीका यह है कि पहली बात मेमरी की लिमिटेशन्स तो ध्यान रखते हुए मेमरी के इंदर कुड़ा मत मरी है जो बेकार के तक्षे हैं उनको मत मरी है काम की बाते मेमरी में लेके जाएए पहली बात को यह है दूसरा जो महत्म आपने कभी ना कभी बच्वन में कोई übers बना की याद कि यही हुगा जैसे सालिय के नाइम याद करने हैं तो राज्य के नाम के पहले पहले अल्फअ बेट लेका वाक्या बना लिए जिससे वह फजिद्र कि यूड़ रही है तो बहुत जरूरी और बहुत बड़े तर्चेंगों याद करने लिए भाकी तर्चेंगो याद करने के लिख लिख कर याद कीजिए और जो मैंने ने पहले कहा कि तीन रिव прот coronavirus उने गलेंगे फिर आप गजने पंसे बाइने करे जाएंगे और تीन revision कब करनी है एक daily basis पे एक weekly एक month लिए अगर आपने तीन बर revise कर लिया तो नहीं भूलेंगे शैर कर लिए जिसमें एक घंटा और सैर करते हैं समय अपने आपसे बोलते रही है जो जो पड़के रहे तो उसको revise करते रही है जो audio recording तो जहां तीन चार बर अपने revise के फिर कहां कोई भूलता है और जो चीजे बार बार भूल रहे हैं उनको विशेफ रूप से points के रुप में लिख लिख के याद कर लेजिए तो याद रहेगा देखिए दो वाकियों में सारी बात का सार बता रहो आई-एस के exam का syllabus इतना ज्यादा है कि किसी को आज सक पुरा याद नहीं हुआ है आपको भी नहीं होगा कितना भी जोर लगा लिजी कभी याद नहीं हो ठीक है तो दो वाकियों में पूरी वात समझ में आज़ेगी पहला वाकिये यह है कि exam से एक दिन पहले यह लगना कि कुछ भी याद नहीं आ रहा यह सामाने बात है आपको भी लगेगा कितना भी पढ़ लो कितना भी रिवायस कर लो कितना इन फर्मूले बना लो exam के एक र कुछ इंता की बात नहीं है आप exam में जाएंगे कई प्रश्णों को देखके यह भाव आएगा कि कुछ पॉइंट से याद नहीं आ रहे हैं यह भी सामाने बात हैं लेकिन आपको हर प्रश्ण में उतना याद आ जाएगा जितना लिखने से आपका काम चल सकता है क्योंकि अपने याद इतना किया हुआ है कि आप हर प्रश्ण में दोहजार शब्ले सकते हैं और लिखने दोस्तों शब्लों के लाइक आपको याद आजएगा परीक्षा में अच्छे से याद आजएगा पूरे पेपर में एक प्रश्ण में एक पॉइंट याद नहीं ही आएगा वह एक्जाम से बाहर निकलते याद आएगा ये विस्ता मानने बाट है और बाहर निकलते आप को से हैं रहे बहां ही आदमी आया तो जितना आपको चाही जाए परीक्षा में ना उतना याद आजाएगा आजैगा और उतने से लुग आएस बन गरते हैं जो आज़ाइस कर और एक दिन अचानक पता लगते हैं कि वो आई एस चौपर हो गए हैं तो लोग उन से उम्मीद करने लगते हैं कि इनके अंदर कुछ टेराबैट से चिप नहीं है जब कि वो भी आपके सिती में थे कोई अलग अजूवा उनके साथ भी नहीं था ठीक है?